दोस्तों, अपना चैनल Apni Manzil में सभी का स्वागत है। आज से स्टार्ट होता है महासंग्राम सामान्य ज्ञान तीन हजार प्रश्नों की सीरीज प्रारंभ होती है। आज का पहला क्वेश्चन बड़ा ज़बरदस्त क्वेश्चन जो आपके सामने है। क्वेश्चन है, सबसे बड़ी आंखें किस स्तनधारी प्राणी की होती हैं? इसका सही आंसर है हिरण। आज कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन में सर्वाधिक योगदान करने वाला देश है। इसका सही आंसर है संयुक्त राज्य अमेरिका। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित में से किस उद्योग में अभ्रक कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त होता है? इसका सही आंसर है विद्युत। अगला question, question number four, question आपके सामने, विद्युत प्रेस का आविष्कार किसने किया था? इसका सही आंसर है हेनरी सीले। क्वेश्चन नंबर पाँच, प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पक जाता है क्योंकि? इसका सही आंसर है प्रेशर कुकर के अंदर दाब अधिक होता है। अगला सिक्स, दाब बढ़ाने पर जल का क्वथनांक क्या होता है? आंसर, सही आंसर है बढ़ता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन, प्रत्येक क्रिया के बराबर व विपरीत दिशा में एक प्रतिक्रिया होती है, यह न्यूटन का कौन सा नियम है? इसका सही आंसर है तीसरा नियम। क्वेश्चन नंबर आठ, तांबा ब्रैकेट में कॉपर का शत्रु तत्व है। इसका सही आंसर है गंधक। क्वेश्चन नंबर नौ, उगते समय सूर्य लाल प्रतीक होता है। इसका सही आंसर है लाल रंग का प्रकीर्णन सबसे कम होता है। पर दस, रेडियोएक्टिवता की खोज किसने की थी? इसका सही आंसर है हेनरी बेकरेल। दोस्तों, आपको अयोध्या विवाद जानना है तो ऊपर आइकन बटन पे क्लिक करके अयोध्या विवाद को जान सकते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर ग्यारह, दो समतल दर्पण एक दूसरे से साठ डिग्री के कोण पर झुके हैं, इनके बीच रखी एक गेंद के बने प्रतिबिंबों की संख्या कितनी है? इसका सही आंसर है पाँच। क्वेश्चन नंबर बारह, पानी के अंदर हवा का बुलबुला किस तरह का व्यवहार करता है? इसका आंसर है एक अवतल लेंस की तरह।
क्वेश्चन नंबर तेरह, इकाइयों की समस्त व्यवस्थाओं में किस इकाई की मात्रा समान होती है? इसका सही आंसर है विशिष्ट गुरुत्व की। अगला क्वेश्चन नंबर चौदह, यदि कोई मनुष्य समतल दर्पण की ओर चार मीटर पर सेकंड की चाल से चल रहा है तो दर्पण में मनुष्य का प्रतिबिंब किस चाल से आता हुआ प्रतीत होता है? इसका सही आंसर है आठ मीटर प्रति सेकंड। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर पंद्रह, कारों, ट्रकों और बसों में ड्राइवर की सीट के बगल में कौन सा दर्पण लगा होता है? दोस्तों इसका सही आंसर है उत्तल दर्पण। अगला question number sixteen, question number सोलह, ऐसे तत्व जिनमें धातु और अधातु दोनों के गुण पाए जाते हैं वे कहलाते हैं। इसका सही आंसर है उपधातु। अगला क्वेश्चन नंबर सेवनटीन या क्वेश्चन नंबर सत्रह, वनस्पति विज्ञान के जनक कौन है? इसका सही आंसर है थियोफ्रेस्टस। अगला क्वेश्चन नंबर अठारह, निम्नलिखित में से ध्वनि की चाल सबसे अधिक होती है? इसका सही आंसर है इस्पात में। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, क्वेश्चन नंबर उन्नीस, चंद्रमा पर वायुमंडल न होने का कारण है? इसका सही आंसर है पलायन वेग। क्वेश्चन नंबर बीस, एक ही व्यक्ति घूमते हुए स्टूल पर बाहें फैलाए खड़ा है, एकाएक वह बाहें सिकोड़ लेता है तो स्टूल का कोणीय वेग सही, इसका सही आंसर है बढ़ जाएगा। अगला क्वेश्चन नंबर इक्कीस, चंद्रमा पर एक बम विस्फोट होता है, इसकी आवाज़ पृथ्वी पर, इसका सही आंसर है सुनाई नहीं देगी। अगला क्वेश्चन नंबर बाईस, यदि किसी सरल लोलक की लंबाई चार प्रतिशत बढ़ा दी जाए तो उसका आवर्तकाल कितना बढ़ेगा? इसका सही आंसर है दो प्रतिशत बढ़ जाएगा। अगला क्वेश्चन नंबर तेईस, एक लड़की झूला झूल रही है, उसके पास एक अन्य लड़की आकर बैठ जाती बैठ जाती है, झूले का आवर्तकाल क्या होगा? इसका सही आंसर है अपरिवर्तित रहेगा। अगला क्वेश्चन नंबर चौबीस, रेडियो की घुंडी घुमाकर स्टेशनों के प्रोग्राम सुनते हैं, यह संभव है?
इसका सही आंसर है अनुनाद के कारण। दोस्तों, ये रहा क्वेश्चन ऑफ द डे, जिसका आंसर कमेंट्स बॉक्स में देना है। क्वेश्चन है, वेंचुरी मीटर से क्या ज्ञात करते हैं? इसका पहला ऑप्शन है जल प्रवाह की दर, इसका दूसरा ऑप्शन है जल की स्तर की ऊंचाई, और इसका तीसरा ऑप्शन है जल का घनत्व, इसका फोर्थ ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। दोस्तों, नीचे दिए गए लिंक में क्लिक करके अन्य वीडियो देख सकते हैं। दोस्तों, अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो, पसंद आया हो तो लाइक लाइक करें, इसके साथ सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।